हेलो स्टूलिंज, आज हम पढ़ेंगे इंटरनेट, सो आपका इंटरनेट क्या है, इंटरनेट is a network of computers, ये क्या है आपका, बहुत सारे जितने भी computer से उनका क्या है, network है, विइश लेंक्स को हम क्या बोलता है, connected, many different types of computer, जितने भी different types के computer हैं, उनको क्या करता है, जोडता है, आपस में connect करता है, पूरे world में, वो आपका क्या होता है, Internet, तो internet हम short में क्या बोलेंगे, कि जितने भी आपके different types of computers हैं, पूरे वर्ड में या पूरी दुनिया में उसको आपस में बहुत सरे different types of network से जोडता है वो आपका क्या होता है internet अब यहाँ पे हम बोल सकते हैं it is a large interconnected network और network of networks तो यहाँ पे आपका क्या है जितने भी आपके network हैं बहुत सरे different types of network हैं वो आपस में connect करते हैं बहुत सरे devices को उसको कि हम क्या बोलता है internet अब यहाँ पे आप देख लीजे आपकी जो हाँ एक और चीज जो आपकी devices हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं कुछ भी चाहिवो wired से जुड़े हुए हो चाहिवो wireless से जुड़े हुए हो जैसे आपका TV आपका mobile phone आपका smart TV आप बोल सकते हो कुछ भी laptop computer PC तो आपकी जितने भी devices हैं अगर आप वो किसे connected है आपस में एक दूसरे से आप इंटरनेट से नेट से अब यहाँ पे आपने एक डाइग्राम बनाया हैं यहाँ पे यह चार computer हैं जो क्या है connected है computer 1 connect है computer 2 से computer 2 connect है computer 3 से computer 3 connect है computer 4 से जब यह आपस में connected हैं और यह कैसे connect होंगे किसी network के थ्रू connect होंगे अगर मैं बोल देती हूं कि ऐसे हमारे पास बहुत सारे networks हो network 1 network 2 network 3 network 4 बहुत सारे हो सकते हैं और वो बहुत सारे क्या हैं आपस में interconnect हैं तो और वो बहुत सारे network बहुत सारे computer को क्या करते हैं connect करके रखत इसको हम क्या बोलते हैं इंटरनेट अब बात आती है हमारा नेटवर्किंग की कि हमारा नेटवर्किंग होता क्या है नेटवर्किंग होता है जब भी हम कोई भी डेटा को ट्रांसफर करते हैं तो वो आपका क्या होता है नेटवर्किंग ठीके तो networking क्या होगे transmission of data by setting up computer networks हम networking को computer networking भी बोलते हैं हम ऐसे भी बोल सकते हैं जब दो ये दो से ज़्यादा computers आपके आपस में connect होंगे और वो resources को क्या करेंगे share करेंगे अब resources को कैसे share कर सकते हैं वो अपनी files को exchange कर सकते हैं या फिर कोई भी electronic communication को allow कर सकते हैं for example यहां पर user A है और यहां पर user B है यह आपस में communicate कर रहे हैं किस कैसे communicate करेंगे internet की through ठीके तो internet की through करेंगे वो communicate कोई भी network उस पैसे जरूरी निये internet की through आप क्या करोगे communicate करोगे जैसे मैंने लिया WhatsApp यहां पर जो भी computer A है उसमें message sent किया computer B को हाई और computer भी क्या करता है उसको respond कर देता है हाई तो यह आपस में जो भी communication कर रहे हैं इसी कोई हम क्या बोलते है network जहां पर आपका क्या हो रहा है data transfer हो रहा है thank you have a nice day